साथ संगा जी सद्गुरु मेजिक भोचपुरी चैनल को लाल बटन दबाए कर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जो वीडियो अप्लोड हो वो सबसे पहले आप तक पहुचे बड़े प्यार और सद्गार से कहना जी धानिरंकार मिलके बोलिये सद्गुरु माका सुधिक्चा सविंदर हरदेवजी माराजी की शाथ संगा जी आओ मिलके शुकर मनाएं खुशनुमा समय जो ऐसा पहले बार यहाँ पे देखने को मिल रहा है दास हमारे प्राइप प्रसाशन के और तमाम आडमिनिस्टेशन के एदिकारी आदरी श्रीय शल्क पुराना जी साथ संगत बड़ी ही किरपा किये कि इतने बिजूल बिजी सी डूल मैंसे भी इन्होंने हम सब को कर्टार्ट करने के लिए यहाँ पे किरपा किये साथ संगत सबसे पहले उन्माई भाई बेहन के चर्णों में प्रात्रा करेगा जो आज इस निरंकारी संसमागम में पहली बार आये है निरंकारी मिशन कोई धर्म नहीं कोई मजभ नहीं कोई संप्रदाय नहीं बलकि ये चारों बर्रों का एक साजा मिशन है ये एक आध्यात्मिक विजार धारा का मिशन है यहाँ पे आज ये मिशन पूरे विश्व के अंदर सत्वर मा का सुदिशारी एक यूनिवर्सल ब्रदर होड की भावनाओं को लें करके जो हम साथ संगत अपने बेश सास्त्रों में दोसुधयों की बात किते थे आज जो मनुर्भव की बात कहीं जाती है आज इस मिशन में ये देखने को मिल रहा है साथ संगत लिहाँ पे एक प्रम पिता प्रमाकमा इश्वर के बारे में जब हम अपने बुजूर्गों के पास वैठते हैं अपने ज्यानी संत्रों महात्माओं के पास वैठते हैं प्रमात्मा की बात करते हैं तो हमें समझाते हैं कि प्रमात्मा कड़कण में है जर्ने जर्ने में है पत्ते पत्ते में है तो आज ये निरंकारी विशन के इस मंच से एक ही आवाज दी जा रही है कि मेरे दोस्तों आप जिस किसी भी रूप में आपने घरों में कोई पूजा का अस्थान बनाया हो और जिस धरम गरंथ को पड़ते हैं जिस रूप में आपका कारिक्रम चल रहा है इस दर्बार में आईए और ऐसे प्रभू प्रमात्मा की अन्भूति कीजिए ये समय के सत्गुरू की सिर्फ इतनी पहचान है कि ये जो हम भौतिक संसार देख रहे हैं ये प्रभू की रचना है और इसका रचनहार इश्वर प्रभू प्रमात्मा निराकार है इसी बात को ये समझा देते हैं इंसान जनम रितु के चक्कर में फ्रा होता है बार बार जनम लेना बार बार मर जाना ये महत्मा समझा रहे हैं दोस्तों 83,99,99 योनी भुगतने के बाद में इन भोग जोनियों को भुगतते भुगतते बहुत समय बाद बीत गया फिर इनका एक सरदार 84,99,99 जोनी मानो योनी प्राप्त होई और जिसका मिल पाना बड़ा कठिन है और इसी योनी में इनसान को इस्षत्य का बोद हो सकता है और ये महत्मा यही समझा रहे हैं कि दोस्तों इस दर्बार में आईए अगर आपको इस बात की जानकारी हो गई कि मैं कौन हूँ कहां से आया हूँ किस ले आया हूँ वापस कहां जाना है तो मुबारक है अगर नहीं आपको इसकी जानकारी हो पाई तो इसके चर्णों में सजदा कीजिए और वही सदियों पुरातन ग्यान है और ज्ञान बताने वाला भी एक ही होता है भागवान किरिशन जी महराज ने अर्जुन को समझाया है अर्जुन जिस किसी भी देश काल में मेरा प्रमग्यान दिया जाता है वो मैं ही होता हूँ और उसको हम पुष्टी करने के लिए पुटते हैं यदा यदा ही धर में से गलाने रहे बहुत बारता सभी इसको पढ़ते हैं और ये मिशन इसना साथ शाप कराता है ये प्रभु परमातमा का ज्यान दे करके एक हमारे अंदर इंसान बन कर जीमन जीने की कला सिखाते हैं राम राम करता था मैं राम मिलाया मुर्शद ने उठना बैठना खाना पीना सब सिखाया मुर्शद ने वरना साथ संगत में इंसान होते हुए भी मुझे बोलना नहीं आता है हम रोजाना इस सबत को अपने घर में यूज़ करते हैं कि हम अपने आपको इंसान कहते हैं जब कोई हमसे ज़्यादा मिश्टिक हो जाती है हमारे परिमार के बड़े बुरे कहते हैं तुझे तो बोलना ही नहीं आरा लेकिन ये समय का सत्गुरू की एक खासियत है जिसके जीवन में ये प्राफ तो हो जाते हैं उसके लिए कहा गया मिल गया जिनको सत्गुरू पूरा उनकी बारी बदल गई संत जनों के चर्ण दून से रेक पुरानी बदल गई साथ संगत ये इनकी किरपा से इनकी दया से ये संबव हो पाता है अब हम सभी प्रमग्यानी लोग जो बैठे हैं आज जो समय के सत्गुरू माता सुदेक्षा जी का आवाहन है जो बार-बार हमें समझाने का यतन कर रहे हैं वो हम अपने धार में गरंतों में पढ़ते हैं जब साथ संगत रामण माता सीता का हरन करने के लिए उन्हें कहने लगे हैं देवी मुझे पहचान रही है बोले स्वामी ना तुमें पहचान तो रही हूँ लेकिन क्या आप मुझे बताएगे कि आप जो है राजा से ये सादू बेश में किस प्रकार से आए कहने लगा तुम्हें पता नहीं आज मैं माता सीता का हरन करने के लिए जा रहा हूँ मंतोदरी ने जो बात कही वो समझने और सुनने लायक है साथ संगत उसने कहा हे रावर अभी तो तेरे मन में एक हीन फावना पैदा हुई माता सीता का हरन करने के लिए तु राजा से विखारी हो गया सोने का मुपट भी नीचे आ गया और जिस दिन तु माता सीता का हरन करके लाएगा तेरे कुल का क्या होगा आज यहाँ पे एक बेहनर लगाया जाता है जैसी द्रिष्टी वैसी श्रिष्टी तो आव साथ सिंगत सतुर माता जी का धन्यवाद करते हूं शुक्राना अदा करते हूं आप सब का धास धन्यवाद करता है और मिल जुनकर के सभी ब्रमग्यानी बैठे हैं ये देनहार मेरा सतुर बैठा है इनके बारे में ये चंद लाई नहीं रख रहूं ये खुदा का नूर है ये ही खुदा का रंग है ये खुदा का नूर है ये ही खुदा का रंग है और पास है इनके खुदाई ये खुदा के संग है आ दिखा दू तुझको अल्ला राम का देदू निशान देख ले तू उस खुदा को जो खुदा बेरंग है यू तो खुदा की रा दिखाई हर पैगंबर पीर ने इूदो खुदा की राह विखाई हर पैकुंबर फीर ने पर सत्वुर माता शुठिक्षा का सबसे निराला घंग है तो साथ संगत दातार आप किरपा करना समय के मालिक हो प्रभु निराकार आपकी चर्णों में प्राटना है जो एक एक कदम चल के सभी भाई बेनाय सबकी शेवन मुश्कार प्रवान करना जो किसी कारण से नहीं आ पाए दातार उनके उपर भी किर्पा करना सबके घरों में आर्थिक पारवारिक सामाजी कुशी देना आस अलाद इज़त रोजी जत्मान देना हम सबको सुमक का दान देना तन से मन से धन से इतनी ताकत देना कि हर संप्रवाय की सेवा करते हुए लोग सुकी पर लोग सुहला कर पाऊं मैं तो मागू भला आप सबके लिए आप मेरे भले की दुआ की जी प्यार से हो